नमस्कार साथियों, आज की इस वीडियो में आपका स्वागत है। साथियों, ध्यानाकर्षण और शिक्षण संग्रह मॉड्यूल पर आधारित छः प्रशिक्षण का कोर्स दीक्षा ऐप के ऊपर डाउनलोड किया गया है, जिनको हमें 31 जुलाई से पहले पहले संपूर्ण करना है। पहला प्रशिक्षण हमारा ध्यानाकर्षण की 18 तकनीकियों में से एक तकनीकी संसाधनों से पूर्ण कक्षा कक्ष के वातावरण पर आधारित है। इस प्रशिक्षण को करते समय हमें एक आकलन प्रपत्र भी भरना है। उस आकलन प्रपत्र में क्या-क्या प्रश्न हमारे सामने आएँगे, आइए उन पर चर्चा करते हैं। साथियों, जब हम आकलन प्रपत्र पर आते हैं तो हमारे सामने इस तरह से क्वेश्चन खुल के आता है। इस क्वेश्चन को पढ़ रहे हैं, एक विद्यालय के आदर्श कक्षा कक्ष की कुछ प्रमुख शिक्षण सामग्री है। उसके नीचे चार विकल्प दिए हैं, निर्धारित माप का श्यामपट्ट, मानचित्र ग्लोब, घड़ी, कूड़ादान, प्रिंट समृद्धता व आईसीटी शिक्षण हेतु उपकरण, उपरोक्त सभी। तो साथियों, ऊपर के तीनों विकल्प में जो भी सामग्री दे रखी है वो सब की सब हमारे कक्षा कक्ष की प्रमुख शिक्षण सामग्रियों का पार्ट है। तो उपरोक्त सभी विकल्प हमारा सही है। इस पर हम क्लिक किया और आगे बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा आता है, कक्षा कक्ष में प्रेरणा लक्ष्यों की सूची और तालिकाओं को लगाने का उद्देश्य क्या है। साथियों, इसके चार विकल्प दिए हैं, शिक्षकों और अन्य अनुश्रवणकर्ताओं को बच्चों के आकलन में सुविधा हो, सरकार का निर्देश है, कक्षा कक्ष प्रिंट रिच हो जाएगा, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो साथियों, ये इस वजह से हमें लगाना अनिवार्य है, शिक्षकों और अन्य अनुश्रवणकर्ताओं को बच्चों के आकलन में सुविधा हो, ये वाला विकल्प सही है और आगे बढ़ जाते हैं। फिर देखते हैं अगला क्वेश्चन आया है, लर्निंग कॉर्नर से क्या आशय है। पहला विकल्प है बच्चों का कोने में बैठकर पढ़ने का स्थान, दूसरा है कक्षा का एक कोना बच्चों को पढ़ने के लिए अभिप्रेरित करने हेतु सुसज्जित करना, शिक्षक की कुर्सी एक कोना में रखना, शिक्षक कमजोर बच्चों को एक कोना में बैठाते हैं। तो इसका दूसरा विकल्प जो हम देख रहे हैं स्क्रीन के ऊपर, कक्षा का एक कोना बच्चों को पढ़ने के लिए अभिप्रेरित करने हेतु सुसज्जित करना विकल्प सही है। इसको क्लिक किया और आगे बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आया है हमारा, संसाधनों से परिपूर्ण कक्षा कक्ष वातावरण निर्माण करते समय शिक्षक को ध्यान रखना चाहिए कि, चार विकल्प दिए हैं, कक्षा कक्ष प्रासंगिक चित्रों, चार्टों, पोस्टर्स, आकृतियों से युक्त हो, दूसरा है बच्चों के स्थानीय परिवेश से जुड़ी हो, लर्निंग आउटकम की प्राप्ति में सहायक हो, उपरोक्त सभी। तो साथियों, जो भी हमारी सामग्री हो उससे रिलेटेड ये चौथा विकल्प उपरोक्त सभी वाला हमारा सही है, तो इसको हम सेलेक्ट किया और आगे बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, मिशन प्रेरणा के तहत सरकार द्वारा निर्धारित डैश के सभी विद्यार्थियों के लिए प्रेरणा तालिका कक्षा कक्ष में लगी होनी चाहिए। इसके चार विकल्प हैं, छः से आठ तक, कक्षा एक से आठ तक, कक्षा एक से पाँच तक, कक्षा एक से तीन तक। तो प्रेरणा तालिका हमारी कक्षा एक से पाँच तक, तीसरा विकल्प सही है। आगे बढ़ जाते हैं तो अगला प्रश्न आता है, ध्यान आकर्षण शिविर को ध्यान में रखकर बनाई गई आदर्श समय सारणी कहाँ लगाना है? हमारी आदर्श समय सारणी कक्षावार उसी कक्ष में लगेगी, तो इसमें दूसरा विकल्प आप देख रहे हैं कक्षा कक्ष में, इसको हमने क्लिक किया और आगे बढ़ जाते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, आप बच्चों को प्रिंट समृद्ध वातावरण से जोड़ने के लिए चार विकल्प दिए हैं, क्या-क्या करेंगे? बच्चों को कक्षा में पोस्टर्स और चित्रों के अवलोकन का अवसर देंगे, बच्चों को चित्रों पर बातचीत का अवसर और प्रश्न पूछने के लिए प्रोत्साहित करेंगे, बच्चों को चित्रों पर बातचीत का अवसर और प्रश्न पूछने के लिए प्रोत्साहित करेंगे, उपरोक्त सभी। तो उपरोक्त सभी हमारा सही विकल्प है और आगे बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन आप देख रहे हैं, एक ऐसी कक्षा जिसकी दीवारें रंगारंग व प्रेरणादायक हैं, पोस्टर्स, चार्ट पेपर्स व अन्य रोचक प्रिंट सामग्री से परिपूर्ण हैं, बच्चों की जिज्ञासा व दैनिक अनुभवों की अभिव्यक्ति के अवसर सृजित करती है। क्या आप इस कथन से सहमत हैं? तो इसमें हम बिल्कुल सहमत हैं, तो पहला आंसर इसका बिल्कुल सही है, इसको हमने क्लिक किया और आगे बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन आता है, कक्षा कक्ष को प्रिंट रिच बनाने का एक महत्वपूर्ण लाभ है कि बच्चे बार-बार देखते हैं, बच्चों की साक्षरता का पहला चरण है, चारों ओर दिखाई देने वाले प्रिंट में अर्थ भी छिपे होते हैं, उपरोक्त ए बी सी। तो इसका चौथा विकल्प विकल्प हमारा सही है, उपरोक्त ए बी सी। इसको हमने क्लिक किया और आगे बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन आता है, बच्चों द्वारा बनाए गए चित्र, पोस्टर्स व विषयगत शिक्षण सामग्री कक्षा कक्ष में लगाना। इसके चार विकल्प दिए हैं, संसाधनों से पूर्ण कक्षा कक्ष वातावरण का अंग नहीं है, बच्चों को उत्साहित होकर सीखने में मदद करता है, शिक्षकों के बोझ को हल्का कर देता है, ध्यानाकर्षण शिविर के लिए तैयार करते हैं। तो इसमें दूसरा जो विकल्प है, बच्चों को उत्साहित होकर सीखने में मदद करता है, सही है, इसको हमने क्लिक किया और आगे बढ़ जाते हैं। तो इस प्रकार से हमने 10 क्वेश्चन में से 10 के 10 अटेम्प्ट किए।
और हम इसको फिर सबमिट कर देते हैं। तो आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे कि हमारे 10 में से 10 बिल्कुल सही हैं। तो आज की अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो साथियों वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर।